नमस्ते। आज हमारे साथ बहुत ही दिलचस्प अतिथि हैं जो कि स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय में एक नए छात्र हैं और मूलतः चेन्नई से हैं। सिद्धार्थ, आपका कार्यक्रम में स्वागत है।
धन्यवाद राजीव अंकल, यहाँ आना मेरे लिए खुशी की बात है।
सिद्धार्थ की एक बहुत ही दिलचस्प पृष्ठभूमि है। चेन्नई में उन्होंने स्कूली शिक्षा ली और पारंपरिक संस्कृत भाषा की शिक्षा ली। घर में भी ये संस्कृत बोलते थे और परंपराओं का पालन करते थे। और अब वो यहाँ पर कंप्यूटेशनल भाषा विज्ञान और संस्कृत के बीच संबंध पर अध्ययन के लिए आए हैं। वो उनका जुनून भी है, लेकिन जिस कारण से मैंने आज उन्हें इस शो में बुलाया, मैंने सुना है कि वो जिस तरह से रहते हैं, जिस तरह की जीवन शैली है, अपनी परंपराओं का पालन करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, अनुष्ठान करते हैं और इसके लिए उनको रहने की व्यवस्था भी अलग से दी गई है। उनकी डाइट भी थोड़ी अलग होती है। हालाँकि एक सामान्य प्रवृत्ति है कि जब कोई छात्र माता-पिता से अलग होता है, अकेला होता है, तो उसे कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है और समझौता करना पड़ता है। सिद्धार्थ ने सफलतापूर्वक ये सब किया है और मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छी बात है। सिद्धार्थ हमें अपनी संस्कृत में पृष्ठभूमि की रुचि के बारे में पहले थोड़ा बताएँ और कैसे कंप्यूटेशनल भाषा विज्ञान में आपके शोध से संबंधित है।
ठीक है। मैंने बहुत पहले संस्कृत सीखना शुरू कर दिया था। ये शुरुआत परिवार से हुई थी।
As, as a family for fun. We went to
बाद में संस्कृत भारती द्वारा चलाए गए कुछ शिविरों में गया।
learn spoken Sanskrit.
वहाँ बोली जाने वाली संस्कृत भाषा सीखी।
More and more sort of naturally has uh, um, and actually last year, I
कुछ वर्षों में संस्कृत के बारे में अच्छी जानकारी मुझे मिल गई। मैंने अपनी स्कूल की शिक्षा के बाद एक बाद और स्टैनफोर्ड आने से पहले एक साल गैप करने का फैसला किया और बिलासपुर चला गया, जो कि छत्तीसगढ़ में है।
sophomore here at Stanford, spent some time in in Bilaspur, which is a city um, at a at a Gurukulam by a very famous linguist uh, whose name is Pushpa Dikshit Mataji.
यहाँ एक बहुत ही प्रसिद्ध गुरुकुल है जो कि संस्कृत भाषाविद पुष्पा दीक्षित माताजी चलाती हैं।
Um, and she has a very unique kind of way of studying grammar uh, through the Ashtadhyayi, which is a famous book by uh,
वहाँ अष्टाध्यायी के माध्यम से मैंने संस्कृत व्याकरण की शिक्षा ली। वहाँ मैंने एक साल बिताया और व्याकरण सहित भाषा विज्ञान की शिक्षा ली और कंप्यूटर विज्ञान में रुचि रखने वाले व्यक्ति के रूप में ये बहुत ही रोचक था।
and so I spent a year there learning Sanskrit grammar and linguistics. Um, and as someone who's interested in computer science and, and perhaps computational linguistics uh, uh, in the future, it, it was a, it was a really interesting experience.
स्टैनफोर्ड आकर अब मैं ऐसे तरीके तलाशने की कोशिश कर रहा हूँ जिससे संस्कृत व्याकरण और कंप्यूटर साइंस को एकीकृत किया जा सके।
And I, I was, as coming here to Stanford now, I, I sort of exploring the ways in which I can sort of integrate my the all and sort of study of computer science, uh, modern science, and I think
मैंने जो भी संस्कृत सीखी है उसे कंप्यूटर साइंस के साथ जोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ।
and as I progress further education, I, I hope I get idea of what how I can sort of merge and really sort of a lot of concepts within the architecture of Panini's Ashtadhyayi and what they mean in terms of
स्नातक शिक्षा के दौरान मुझे उम्मीद है कि कुछ अच्छा कर पाऊँगा। और जो स्ट्रक्चर पाणिनि के अष्टाध्यायी में बताया गया है, कंप्यूटर साइंस के संबंध में उसका मतलब निकाल पाऊँगा।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। ये बातें मेरे कानों के लिए संगीत की तरह है, क्योंकि मुझे ये चीज़ें बहुत पसंद है। वैदिक परंपरा को आज के लिए कैसे प्रासंगिक बनाया जाए, कंप्यूटर विज्ञान के साथ इसे कैसे जोड़ा जाए, एक युवा इन दोनों को साथ लाने की कोशिश कर रहा है। आप कितने साल के हैं?
मैं अभी 19 साल का हूँ।
19। तो आप 19 साल की उम्र में इतनी प्रतिस्पर्धा को पार करके स्टैनफोर्ड पहुँच गए। आप बताइए कि आपके रहने के लिए या जीवन शैली के लिए क्या जरूरतें होती हैं?
जी जी। मेरा जीवन एक तरह से
So for me, the way I live my life is
दो प्रकार का है।
so the spiritual apart from you know our vyavahar, our daily part of my large part of my life is spent in rituals, my personal spiritual rituals.
एक तो आध्यात्मिक पहलू है। इसके अलावा आप जानते हैं, मेरे जीवन में लेन देन का कोई स्थान नहीं है। मेरे जीवन का एक बड़ा हिस्सा मेरे संस्कारों में और व्यक्तिगत जीवन में व्यतीत होता है।
And those, so I can give you a rundown of what they include. Um, they would include um, a, a, a sort of a three a ritual three times a day, um, and that is basically a japa.
आध्यात्मिक अनुष्ठान। मैं संक्षिप्त में अपनी जीवन शैली बताता हूँ। इसमें एक तरह का अनुष्ठान शामिल है जो कि एक दिन में तीन बार होता है।
So basically, I wake up every day, um,
ये मूल रूप से गायत्री मंत्र का जप है।
and then immediately sit down, put my dhoti on,
मैं सुबह पाँच बजे उठता हूँ और स्नान करके गायत्री मंत्र जप करने बैठ जाता हूँ।
um, and do another ritual called the Brahma Yajna, which is sort of sort of uh, remembering our rishis.
इसके बाद मैं दूसरा अनुष्ठान करता हूँ जिसका नाम है ब्रह्म अग्नि।
Um, and then after that, I usually do uh, Surya Namaskar as form of yoga.
हम ऋषियों को याद करते हैं। इसके बाद सूर्य नमस्कार करता हूँ
Um, and then and then small other other small things like reading the daily panchangam, just to know what year it is, tithi, the days, um, and where we are in the lunar cycle.
जो कि योग के रूप में होता है। इसके बाद मैं पंचांग पढ़ता हूँ, ग्रह दशाओं के बारे में अध्ययन करता हूँ,
And so this is this is basically what my
तिथि के बारे में जानकारी लेता हूँ।
um, and I have to do this three times a day as per as per Shastra.
मुझे दिन में तीन बार ये अनुष्ठान करने होते हैं।
Um, and so the issue in, in a college setting, in an undergraduate college setting, is that it's not very conducive to, rituals because the average undergraduate comes into college not really having much structure in their life.
एक अंडर ग्रेजुएट कॉलेज के हिसाब से ये सब बहुत अलग है। यहाँ के स्नातक छात्रों का जीवन इससे बिल्कुल अलग है।
They and you know, the normal routine.
वो लोग मौका मिलता है तो पार्टी में जाते हैं, लेकिन मेरे लिए ये ज़रूरी है कि अपनी जीवनचर्या को इसी तरह जारी रखूँ।
Whereas for me, I make up make it to make sure I can continue which I've been 10, 15 years at this point. Um, and I don't want to
अ, मैं जो कुछ 10-15 सालों से कर रहा हूँ उसे कैसे छोड़ सकता हूँ?
um, because you know, like an athlete uh, has certain things they do, whether it's yoga, whether it's just quiet and meditating, as well as working out.
क्योंकि जैसे कोई एथलीट है तो वो अपने कामों के साथ एक्सरसाइज करता है, मेडिटेशन करता है।
All those things condition both physically and mentally best they can at what they do.
इससे शारीरिक और मानसिक लाभ मिलता है और ज़्यादा अच्छे तरीके से काम किया जा सकता है।
The same way, I, these rituals, uh, these practices
इसलिए मैं ये अनुष्ठान करता हूँ जो कि मुझे अनुशासन में रहना सिखाते हैं।
they help condition myself to be the.
मैं अपने आप को इसी तरह से मैंने ढाल लिया है, जिससे मैं अच्छी जीवन शैली को अपना सकूँ। मुझे लगता है कि प्रशासन को भी ये सुनिश्चित करना चाहिए कि मेरे धार्मिक अनुष्ठान ठीक तरह से हो सकें। जब इसमें परेशानी होने लगी तो मैंने धार्मिक कार्यालय से संपर्क किया। मैंने डीन से इस बारे में बात की कि मुझे कुछ अनुष्ठान करने होते हैं, इसलिए मेरे रहने की व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए जहाँ मैं पूजा पाठ कर सकूँ। उन्होंने कहा, इसकी क्या ज़रूरत है? ऐसा करना बहुत मुश्किल है। मैंने बताया कि मैं मांस नहीं खा सकता और हमारे आवास में मांस नहीं पकाया जाना चाहिए। इसके अलावा कमरे में चप्पल नहीं पहने जाने चाहिए। ये चीज़ें तो छात्रावास में सामान्य रहती होंगी।
और वहाँ तो ड्रग्स और शराब का भी प्रचलन होगा।
हाँ बिल्कुल, इस तरह की चीज़ें हैं। और अमेरिका के कॉलेजों में ये आम बात है। यहाँ छात्रावास के कमरे अक्सर ड्रग्स और शराब के लिए केंद्र बन जाते हैं।
इसके अलावा क्या आपको विशेष तरह के संगीत या हल्ला गुल्ला से परेशानी होती है जो कि कॉलेज में आम बात होती है?
बिल्कुल बिल्कुल। इस तरह की चीज़ों से परेशानी होती है, क्योंकि ये सब मेरे विपरीत है और वहाँ छात्रावास के लोग जिस तरह से रहते हैं, उससे मेरा रहन सहन बिल्कुल अलग है। इसलिए मैंने डीन से मिलने का फैसला किया और अनुरोध किया कि क्या मुझे अलग से रहने की सुविधा मिल सकती है। और निश्चित रूप से अमेरिका में, खासकर विश्वविद्यालयों में इस तरह की बात है कि अगर आपको कोई परेशानी है तो आप ऑफ़िस में जाकर अपनी बात कह सकते हैं और वे आपकी बात गंभीरता से सुनते भी हैं। लेकिन इसके लिए शुरुआत हमें खुद से करनी होगी। हमें सही व्यक्ति के पास पहुँचना होगा, प्रशासन को बताना होगा कि ये मेरी जरूरतें हैं। सामान्य छात्रावास में मुझे परेशानी का सामना करना पड़ता है। मैं इसके लिए स्टैनफोर्ड का आभार व्यक्त करना चाहूँगा। उन्होंने मेरी बात सुनी। मैं सुबह नौ बजे डीन से मिला और शाम को तीन बजे तक मेरे लिए अलग कमरे की व्यवस्था कर दी गई और मेरे भोजन का भी प्रबंध कर दिया गया।
तो आमतौर पर एक स्नातक के पास एक रूममेट होता है, लेकिन आपके मामले में ये अपवाद है।
हाँ, सही बात। हाँ, क्योंकि मैंने कहा कि मेरे पास ये आवश्यकताएँ हैं। मैं शोर शराबे, शराब, मांस से दूर रहना चाहता हूँ, क्योंकि इससे मेरी धार्मिक दिनचर्या में बाधा पहुँचती है। ये बहुत ज़रूरी है कि अपनी दिनचर्या को पूरा करने के लिए मैं यहाँ भी घर जैसा महसूस कर सकूँ। वे लोग मेरी मदद करके बहुत खुश थे।
लेकिन ये सब इसलिए हुआ क्योंकि मैंने उनसे संपर्क किया और अपनी परेशानी बताई। इसके बाद मेरी सहायता करके उन्हें भी खुशी हुई।
मैं अपने दर्शकों से पूछना चाहता हूँ कि आखिर भारत में ऐसे कितने संस्थान हैं, चाहे वे विश्वविद्यालय हों, आईआईटी हों, जो कि इस तरह की सुविधा दे सकती है। अगर कोई छात्र जाकर कहता है कि वो वैदिक अनुष्ठान करना चाहता है और कई वर्षों से चल रहे अभ्यास को तोड़ना नहीं चाहता है, तो क्या इसे गंभीरता से लिया जाएगा और उसे ऐसा कमरा दिया जाएगा जो उसके अनुकूल हो? क्या इसका सम्मान होगा? और कितने ऐसे छात्र होंगे जो अपनी बात रखने की हिम्मत जुटा पाएँगे? ये बात एक प्रक्रिया के तहत करनी होगी। मैं चिल्लाने और हंगामा करने की बात नहीं कर रहा हूँ। सिद्धार्थ की तरह विनम्रता से ही अपनी बात कहनी चाहिए। उन्होंने विश्वविद्यालय के नियमों का पालन किया और सफल हुए। खास बात यह है कि अमेरिका के विश्वविद्यालयों में एक धार्मिक कार्यालय होता है, जो कि लोगों की धार्मिक भावनाओं का ध्यान रखता है। यहाँ पर काउंसलर होते हैं, डीन होते हैं, जो कि उनके खान-पान और उनके साथ होने वाले व्यवस्था को सुनिश्चित करते हैं। मुझे नहीं पता कि भारत के विश्वविद्यालयों में इस तरह की व्यवस्था है या नहीं, जहाँ हिंदू धर्म को मानने वालों के लिए कोई प्रभारी हो। किसी आईआईटी में कोई कर्मचारी हो जो कि अलग-अलग धर्म, बौद्ध, ईसाई, इस्लाम को मानने वालों की बातों को सुने और निराकरण करे, जिसके पास जाकर कोई अपनी बात कह सके। मुझे इस बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है। ऐसा भी हो सकता है, लेकिन जब मैं दिल्ली विश्वविद्यालय में था तब ऐसी कोई व्यवस्था नहीं थी। तथ्य ये है कि अमेरिका के विश्वविद्यालयों में इस तरह की व्यवस्था है और ये व्यवस्था बहुत उपयोगी है और बहुत अच्छी भी है।
हाँ, मुझे लगता है कि ये चीज़ें बनाए रखने के लिए दो तरह का जीवन एक साथ जीना पड़ता है। एक तो है कि पूजा पाठ करना, ध्यान करना और जप करना। दूसरी तरफ़ अपने भोजन का भी ध्यान देना पड़ता है। जैसा कि सामान्य छात्र आते हैं तो विश्वविद्यालय की तरफ़ से उसे कमरा दे दिया जाता है, जिसमें वो रूममेट के साथ रहता है और उसे एक मील प्लान भी दिया जाता है। एक कार्ड दिया जाता है जो कि एक सेमेस्टर या क्वार्टर के लिए होता है और डाइनिंग हॉल में जाकर उसे स्वाइप करना पड़ता है। मेरा जो काम है केवल अनुष्ठान करना नहीं है, बल्कि इसके अलावा भी बहुत कुछ ध्यान रखना पड़ता है।
It's very important that I make sure what I'm eating and what goes into my body is again making sure that say I have as, as sattvic a mindset as I possibly can.
इसलिए ये ध्यान देना बहुत ज़रूरी है कि मैं क्या खा रहा हूँ जो कि मेरे शरीर के अनुकूल हो और सात्विक हो। इसकी एक बड़ी सूची है, जैसे कि मैं प्याज नहीं खा सकता, लहसुन, मशरूम, मांस, अंडे और बाकी के एनिमल प्रोडक्ट भी मैं नहीं ले सकता।
And so and so also my dietary pretty it's a decently long list. So I would my diet is what I would call a chicken no onion, no no mushrooms, of course, no meat, um, eggs, um, and, and other animal products.
आ, इसमें पनीर भी शामिल है, ये भी जानवर से ही मिलता है।
For instance, a lot of cheese rennet in it. Uh, in, a lot of people don't this, and rennet is derived from animals.
ये एक एनिमल प्रोडक्ट है।
Um, it's an animal product.
इसके अलावा कई चीज़ें हैं जैसे कि कैंडी वगैरह भी नहीं खानी होती।
Um, another thing, gelatin is in a lot of uh, foods as well, um, candies and other things. Um, and so all these are
इन इन सब बातों पर ध्यान देना होता है और इसलिए मैं डीन से जाकर मिला और मैंने कहा कि मुझे कैंटीन में खाने में समस्या है
so what I did was I went in my meeting like, and I mentioned that eating restrictions. I can't just go into the canteen
क्योंकि वहाँ मुझे अलग से भोजन नहीं दिया जा सकता
I want because you know they don't consider things like of consider things in a they have the, the general student population.
और वही खाना पड़ेगा जो सभी खा रहे हैं।
They don't consider whether they have the food has eggs,
कैंटीन के खाने में पनीर, प्याज, लहसुन और अंडे का भी इस्तेमाल किया जाता है।
garlic, of course, used. Like that, and then there are of course these these very obscure animal derived additives like that are often just added on to things that we consider vegetarian.
यहाँ तक कि एनिमल प्रोडक्ट जैसे जेलेटिन को भी वेज भोजन में ही गिना जाता है। ये सारी चीज़ें मेरे अनुकूल नहीं हैं।
Uh, as a part of their uh, their provisions for me, uh, the office uh, um, facilitated menu just designed for me that um, that uh, gave me all the things I required to a, to so they they in fact they they
मेरा जीवन बहुत धार्मिक है, इसलिए मुझे वो चीज़ें नहीं खानी हैं और अलग से व्यवस्था करनी होगी। इसके बाद मेरे लिए अलग से बर्तन मंगवाए गए, जिनमें मेरे लिए भोजन बनाया जा सके।
set of utensils and um, and uh, pots and pans to be used to make the food that I would eat.
उन्होंने मेरी बहुत सहायता की और हर संभव प्रयास किए जिससे मुझे कोई समस्या न हो।
So they were willing to go to incredible extent could.
मैंने उन्हें उन चीज़ों की सूची दी जो मैं नहीं खा सकता था।
List of dietary restrictions. They from their their uh, from the residential residential and dining office.
इसके बाद मेरे साथ आवासीय अधिकारी और खाद्य अधिकारी को बैठाया गया।
She worked with me to build a weekly schedule.
उनको मैंने बताया कि ये चीज़ें मैं नहीं खा सकता और खाने वाली चीज़ों के स्रोत के बारे में भी ध्यान रखना है।
Each aspect we looked at, um, you know, the sources of the raw ingredients to make sure they were produced at facilities and don't that don't you know uh, non foods, traces of meats and eggs and all that.
उन्होंने मेरे एक एक पहलू पर ध्यान दिया। खाने में कोई ऐसी चीज़ न हो जो कि मांसाहार से संबंधित हो।
Um, and then we looked at trying finding cheeses were rennet free, didn't have animal animal derived.
वो चीज़ें मांस या अंडे से न बनाई जा सकती हों। या फिर ऐसा पनीर जिसके बनाने के बारे में पता न हो।
And in fact, vegetarian, they go in and they take the cheese that's offered
कहने का मतलब है कि बहुत सारा पनीर जानवरों से सीधा निकाला जाता है और निर्माता ये भी नहीं बताते कि ये कैसे बनाया गया है।
that cheese, whether that it has rennet or not, because give that information. When they're buying in bulk,
आ, वे लोग थोक में सामान खरीदते हैं, किसी किराना स्टोर से या इंडस्ट्री से थोक में सामान मंगवाया जाता है, जो कि हज़ारों स्टूडेंट्स के लिए आता है। इन चीज़ों पर यह ब्यौरा भी नहीं दिया जाता कि इसके घटक क्या क्या हैं। ये सब सामान एक साथ आता है, लेकिन अगर इसे अलग से खरीदते हैं तो खाद्य पदार्थों के घटक के बारे में जाना जा सकता है। इसलिए मैंने कहा कि मैं वो पनीर नहीं खा सकता जो कि सामान्य तौर पर दी जाती है, क्योंकि पता नहीं होता कि वो कैसे बनाई गई है। अगर आप पर्याप्त शिक्षित हैं तो पता लगा सकते हैं कि किसी पनीर में नेट है या नहीं। सॉस में लहसुन, प्याज तो नहीं है, या फिर किसी खाद्य पदार्थ में जेलेटिन तो नहीं है। इसके लिए हमें ही प्रयास करना होगा और जाकर पूछना होगा कि इसके अवयव क्या-क्या हैं और इसके बाद ही पता लगाया जाएगा कि किसी खाने की चीज़ में क्या है और क्या नहीं है। तभी संबंधित अधिकारी कहते हैं कि ठीक है, हम ध्यान रखेंगे कि आपको असुविधा न हो।
एक बात और मैंने सुनी है कि यहूदी लोग कोशर का पालन करते हैं। उनकी भी कुछ अलग ज़रूरतें होती हैं, जैसे कि वो जहाँ भोजन बनाते हैं वहाँ कुछ और नहीं बनाया जा सकता या फिर उस बर्तन का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। ये पूरी तरह से सात्विक होना चाहिए। मैं भी यही चाहता हूँ कि एक ही बर्तन में दोनों तरह का भोजन न बने और मेरा भोजन पूरी तरह से सात्विक रहे। इसके लिए वे व्यवस्था करते हैं।
एक तो बर्तन को ठीक से धुला जा सकता है या फिर नए बर्तन अलग से मंगवाए जाते हैं। नए बर्तन ज़्यादा ठीक होते हैं क्योंकि कोशर की ही तरह हमें भी भोजन की आदत का पालन करना होता है। और ये ज़रूरी है कि जो भी बर्तन भोजन बनाने में इस्तेमाल हो रहे हैं वो सात्विक हों।
ये बहुत ही अद्भुत बात है। आपकी कहानी बहुत ही दिलचस्प है और हम चाहते हैं कि अमेरिका में आपकी तरह और भी सिद्धार्थ हों जो कहें कि हमें इन चीज़ों की ज़रूरत है। मुझे ये पता चला कि अमेरिका के लोग आपकी सुनते हैं। आपको अपनी कहानी बतानी होगी। अगर आप शांत और सही तरीके से अपनी बात कहते हैं तो आपकी बात सुनी जाएगी और ख़ासकर विश्वविद्यालयों में। आपने ये बिल्कुल नहीं कहा और लोगों को भी हमारी तरह होना चाहिए, बल्कि अपनी ज़रूरतों को बताया। आपने नहीं कहा कि वे लोग जो कर रहे हैं उससे आपको कोई परेशानी है। यही वो परंपरा है जिसमें आपस में एक दूसरे का सम्मान किया जाता है और आपने वही किया।
बिल्कुल सही। और इसलिए जैसा मैंने कहा कि वे हर तरह से मदद करने को तैयार थे, तो एक बात का और उल्लेख करना मैं भूल गया। मैं गाता हूँ, मैं कर्नाटक संगीत का अभ्यास करता हूँ। इसलिए मैंने ये भी कहा था कि मेरे अभ्यास से लोगों को परेशानी हो सकती है।
And so these are the sort
ये सारी बातें हमने उनके सामने रखी, सारी बातें तर्कसंगत तरीके से और शांति से बताईं, तो उन्होंने आगे बढ़कर मेरी मदद की। ये चीज़ें हमें भारत में देखने को नहीं मिलती। अगर ये आप जेएनयू में या फिर आईआईटी में ऐसे जाकर अपनी ज़रूरतें बताएँगे तो आपको भगा दिया जाएगा और कहा जाएगा कि ये ज़रूरतें पूरी नहीं की जा सकती हैं।
और भारत में इसका मज़ाक भी बनाया जाएगा। भारतीय मीडिया आपका मज़ाक उड़ाएगा। वैसे मैं अमेरिका की बहुत आलोचना करता हूँ, लेकिन ये भी बताना चाहता हूँ कि अगर आप तार्किक ढंग से और शांति से अपनी बात वहाँ के लोगों के सामने रखते हैं तो वे आगे बढ़कर आपकी मदद करेंगे। मैंने भी वहाँ पचास साल बिताए हैं, इसलिए हमें इस बारे में पता है। सिद्धार्थ, आपको धन्यवाद। आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आप जल्द वापस आकर हमें बताएँ कि वहाँ का क्या हाल है।
बिल्कुल, हमें भी दोबारा आने का इंतज़ार रहेगा।
नमस्ते।
नमस्ते नमस्ते।